उत्पादन में वृद्धि के चलते रासायनिक उर्वरक एवं कीटनाशकों का अंधाधुंध प्रयोग किया गया। इस प्रयोग के दीर्घकालिक दुष्परिणाम भी दिखाई देने लगे। इसके परिणाम स्वरूप भूमि की उत्पादक क्षमता में कमी आ रही है और खेत बंजर बनते जा रहे हैं। इसका सर्वाधिक उपयोग पंजाब में किया गया, इसलिए सर्वाधिक दुष्परिणाम भी वहीं नज़र आ रहे हैं। हमारे खान पान में जहरीले तत्व शामिल हो गए हैं, जिनसे कई बीमारियाँ फैल रही हैं। इस अंधेरे रास्ते से निकलने के लिए उत्पादक क्षमता को बढ़ाने के विकल्प ढूँढने की ज़रूरत है। उन्नत बीज, रासायनिक उर्वरक तथा कीटनाशक काफ़ी महँगे होते हैं। इन कारणों से उत्पादन लागत में काफ़ी वृद्धि हुई। भारत में अधिकांश सीमांत किसान हैं, जो महँगी उत्पादन लागत वहन करने में अक्षम हैं। यदि किसान महँगी उत्पादन लागत के द्वारा फ़सल उत्पादन में निवेश करते हैं और किसी प्राकृतिक प्रकोप, कीट आदि से फ़सल नष्ट हो जाए तो किसान के पास कुछ नहीं बचता है। यदि फ़सल का उत्पादन हो भी जाए और फ़सल का उचित मूल्य बाज़ार से प्राप्त न हो तो भी किसान को नुकसान उठाना पड़ता है। फ़सल प्रतिरूप में बदलाव, सांकरा गाँव की कहानी। किसी भी क्षेत्र में फ़सल प्रतिरूप में बदलाव के कई कारण हो सकते हैं। इसे समझने के लिए हम सांकरा गाँव की कहानी को पढ़ते हैं। यूँ तो छत्तीसगढ़ में कई सांकरा नाम के स्थान हैं, किंतु यह सांकरा धमतरी ज़िले के नगरी तहसील का एक प्रमुख गाँव है। धमतरी ज़िले का यह एक बड़ा गाँव है। गाँव के लोग विभिन्न आर्थिक गतिविधियों में संलग्न हैं, किंतु अधिकांश लोगों का जुड़ाव कृषि से है। यहाँ की प्रमुख फ़सल धान है। पहले किसान धान की खेती खरीफ मौसम में करते थे, जो मानसूनी वर्षा पर निर्भर होती थी। खरीफ के बाद रबी में चना, खेसारी, लाखड़ी, गेहूँ, अलसी आदि फ़सल उपजाते थे। रबी की फ़सल अपेक्षाकृत कम क्षेत्र में बोई जाती थी, किंतु लगभग 25 वर्ष पहले सोंढूर जलाशय से नहर द्वारा किसानों के खेत तक पानी दिया गया। इससे किसानों को अब खरीफ मौसम में भी वर्षा का इंतज़ार नहीं करना पड़ता है।